रेडिकल इक्वेशंस अभी के लिए हॉट टॉपिक है। हमने पिछले लेसन में फर्स्ट टाइप देखी थी, एक लीनियर इक्वेशन रेडिकल और नॉन रेडिकल पार्ट के मिक्सचर के साथ। और अब वक्त आ गया है सेकंड टाइप देखने का, जहां ये सब रेडिकल्स हैं, लेकिन अंदर की एक्सप्रेशन अभी भी लीनियर है। टाइम ज़ाया किए बगैर इसे एग्जाम्पल के जरिए समझना शुरू करते हैं। तो हमारे पास ये आया है। पहले इसे इक्वेशन वन लेबल करें, फिर इक्वेशन की दोनों साइड्स को स्क्वायर करें। ये फॉर्मूला याद है? इक्वेशन की इस साइड पर इसे अप्लाई करें। यहां ये a है और ये b है, तो इनके स्क्वायर्स इन्हें स्क्वायर रूट से बाहर निकाल देंगे और यहां 2ab पार्ट है। अब लाइक टर्म्स को ऐड करें और ये राइट साइड पर शिफ्ट करें। इसके बाद हम मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों को, the square root of x plus three और x प्लस सिक्स। हमें मिला x स्क्वायर्ड सिक्स एक्स, फिर थ्री टाइम्स x थ्री एक्स होगा और फिर हमारे पास एटीन है। अब इक्वेशन की दोनों साइड्स पर लाइक टर्म्स को ऐड करें और उसे नाम दें इक्वेशन टू का। तो हमने गिवन इक्वेशन को रिड्यूस कर दिया है टाइप वन रेडिकल फॉर्म में। क्योंकि हमने उनको लास्ट लेसन में सीखा था, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पता होगा कि ये कैसे एंड होगा। दोनों साइड्स को स्क्वायर कर दें। टू स्क्वायर्ड फोर है, रेडिकल साइन स्क्वायर के साथ कैंसिल हो गया है, जबकि राइट पर हम फिर से परफेक्ट स्क्वायर फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। इसे एक्सपैंड करें और हमारे पास ये आया है। इस एक्सप्रेशन से यहाँ फोर को मल्टीप्लाई करेंगे ताकि ये ब्रैकेट से फ्री हो जाए और फिर हम वेरिएबल्स को दूसरी तरफ शिफ्ट कर सकते हैं। अब हमारे पास हर चीज जगह पर है। लाइक टर्म्स को ऐड करें। फाइनली हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म आ गई है, जो कि जनरल फॉर्म से कंपेयर की जा सकती है। ऐसा करने से हमने देखा कि a3 है, b forty है और c sixty eight है। इसके लिए इन्हें क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में पुट करें। अब तक आपको ये फॉर्मूला अच्छे से याद हो गया होगा। इसे सिंप्लीफाई करें थोड़ा और, और आखिर में हम x की दो वैल्यूज को स्प्लिट कर सकते हैं। इन्हें सिंप्लीफाई करने से भी हमें ये मिलता है x equals to minus two और minus thirty four upon three. जल्दी ना करें, याद रखें हमारे पिछले लेसन में हमने रूट्स को वेरीफाई करने की इंपॉर्टेंस के बारे में बात की थी। अब भी हम यही करने जा रहे हैं। हम यहाँ x equals to minus thirty four upon three को इक्वेशन वन में रखेंगे। अब हर रेडिकल में डिनोमिनेटर का एलसीएम लें ताकि डिनोमिनेटर को सेम बना सकें, क्योंकि उसके बगैर फ्रैक्शन को सिंप्लीफाई नहीं कर सकते।
नंबर्स को सॉल्व करें। Minus thirty four plus nine negative twenty five है। Minus thirty four plus eighteen negative sixteen है। और minus thirty four plus thirty three negative one है। नेगेटिव सेपरेट करते हैं। नंबर टाइम्स नेगेटिव वन लिखते हुए हर रेडिकल में। याद करें कि नेगेटिव वन का स्क्वायर रूट एक इमेजिनरी नंबर है जो आई से डिनोट होता है। आई फॉर आयोटा, राइट? लिहाजा यहाँ नेगेटिव वन का स्क्वायर रूट आयोटा से रिप्लेस होता है, जबकि 25 का स्क्वायर रूट 5 है। 16 के लिए ये 4 है और 1 के लिए ये 1 ही रहता है। ये जो भी है, एक बात तो वाज़ेह है कि left hand side right hand side के इक्वल नहीं है, जिसका मतलब कि माइनस थर्टी फोर अपॉन थ्री एक एक्सट्रेनियस रूट है, जिससे दूसरा रूट बन जाएगा x equal to minus two, जो कि एक ऑब्वियस ट्रू रूट है। लेकिन कैसे? वेल, हमारे पास लीनियर इक्वेशन थी जिसके पास एक रूट सॉल्यूशन के तौर पर है। हमारे पास दो पॉसिबल चॉइसेस थी, एक कैंसिल हो गई, एक रह गई है, जो हमारा आंसर है। आप खुद भी उसे टेस्ट कर सकते हैं। मैं इसे सॉल्यूशन सेट में रख रहा हूं क्योंकि मुझे मालूम है कि इस इक्वेशन को एक रूट चाहिए और यहाँ यही एक पॉसिबिलिटी है। इस लेसन के लिए इतना ही। आपने two types of equation cover कर ली हैं, लेकिन अभी बहुत सारी बाकी हैं और मैंने हर एक टाइप के लिए लेसन्स प्रिपेयर किए हुए हैं। इन्हें देखना मत भूलिएगा क्योंकि ये आपके रूट की बात होगी। See you.